जहां इस महमारी ने ग्रामिण अंचलों में कई दिक्कते दिख रही है पर राहत के बात तो ये है कि राजसरकार गरीबों के लिए राज़धानी का पिटारा खोल रही है पर क्या ये पंचायत कर्मी ग्रामिणों से कमिशन खोरी की बात करते दिख रहे हैं? लगातार पंचायतों से ब्रष्टाचार के खबरे आती दिख रही है जिसे मीडिया लगातार ब्रष्टाचार को उजागर कर रही है पर जिले में बैठे उचधिकारी और ब्रष्टाचार होने का इंतजार कर रहे हैं जनपत पंचायद में ये पहला मामला नहीं कई मामले हैं जो जनपत तक ही सीमित है और जनपत में तो सब गोलमाल है तो कालिवाई कहां से की गई ऐसा ही नया मामला ग्राम पंचायद बिच्छिया का है जो की जनपत बुढ़ार के अंतरगत है नया मामला ग्राम पंचायद बिच्छिया का है जो की लगातार भरष्टाचार किये जाने का मामला सामने आया जहां पर कई मामले हैं जहां पर पंचायद कर्मियों से लेकर वर्षो पुराने कारे बिष्टाचार के कारण नहीं हो सके नए काम तो तीन दिनों में पूरे हो गए पर अगर मटेरियल के क्वालिटी चेक की जाए तो सब गोलमाल दिखेगा शेडोल से संदीपतेवारी की रिप्ट इसके अब नहीं वहां पर यहां आपको नाम आया है वास में जब नाम लिके लगें तक आहिं नहीं आए अच्छा लेकिन अभी आया दे नहीं रहे हैं देना जिसमेरे कस दोनों सकेटरी बोले है यह कुछ पैसा चाहिए जिसमें बोला कि मेरे पास पैसा नहीं है तो बोला कि उसी मेंसे कड जाएगा पांस जार रुपिया हम लेंगे तो मैंने दिया एक आवास दिलाने का आप से पांच हजा रुपिया निया पैसा किसे ने लिया है यह सकेट्री लोग लिये सकेटरिक क्या नाम है? दिलिप है और उनको नहीं जानता हूर तरिय वाले का विचिया के सचhead है? यो मेरे से बोला कि पैसा मेरे को पांशजार रूपया चाहिए जब तुमारा घर इसू होगा नहीं होगा आप नहीं पैसा दिया? मैं पैसा उनको दिया जब मेरा घर आया मतलब आपको आवास दिलाने के लिए आप से पैसे मांगा गया पासजार रुपिया बोले तो मैं बोला कि गरीब आदमी मैं कहां से दूंगा मेरे पैसा नहीं है करके बोले कि हो गए तुम्हारा आवास से हम काट लेंगे अच्छा ध